हेलो एवरीवन, आज हम लोग Farm Power Machinery का जो हमारा सेकंड वीडियो है उसको स्टार्ट करते हैं। सेकंड टॉपिक है हमारा Power transmission system, जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। Power transmission system जो भी हमारा Semester पेपर होगा, Semester एग्जाम होता है Agriculture का, उसके अंदर हर बार ऐसा कोई, कोई भी सीजन नहीं गया, कोई भी सेशन नहीं गया है जिसमें इस टॉपिक से क्वेश्चन ना उठाया हो। या तो आपको वो दो नंबर में पूछेगा, या तो आपको वो दो नंबर का पूछता है या पाँच नंबर का पूछेगा, नहीं तो लॉन्ग क्वेश्चन दस नंबर को पूरा पावर का ट्रांसमिशन सिस्टम करने के लिए पूछेगा। ऐसा पूछा गया है, हर बार पूछा गया है। तो हम लोग इस टॉपिक को देखते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। क्या है Power transmission system of tractor. तो हम ट्रैक्टर का Power transmission system देखते हैं, ठीक है। तो देखते हैं गई जो भी यहाँ पे लिखा है उसको हम लोग ना देखें। Power transmission system बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इसको अच्छे बारीकी से हम लोग कवर करेंगे ताकि Semester एग्जाम को आ, हमें लेकर कोई दिक्कत ना हो। तो Power transmission system पहले है कि ट्रांसमिशन सिस्टम होता क्या है, पावर होता क्या है सबको पता है, लेकिन ट्रांसमिशन सिस्टम क्या है उसको जानते हैं। यहाँ पे जो भी लिखा है उसको आप लिखे रहने दीजिए, उसको मत देखिए। अभी हम लोग समझते हैं एक्चुअली Power transmission system होता क्या है। भाई पावर कोई गाड़ी है, गाड़ी में पावर तो बना, लेकिन अगर ये ट्रांसमिशन नहीं हो, ये पावर का यूज नहीं हो, तो फिर पावर बनने का कोई वैल्यू नहीं है इंजन में। जैसे हम खाना खाते हैं, हम खाना खाएं, लेकिन वो खाना क्यों खाना जिस खाना से हमें एनर्जी ही ना मिले, ऐसा खाना खाने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो वही एक्चुअली चीज़ है कि ये एक ट्रैक्टर का मॉडल आपको दिख रहा है, ये एक ट्रैक्टर का मॉडल है। इसमें क्या है, ये इंजन है, इंजन के पास पावर जनरेट होता है, इंजन में पावर जनरेट हुआ। अगर जे ये पावर जनरेट हुआ, ये पावर अगर ट्रांसमिशन ना हो, इस ये पावर अगर रियर व्हील तक ना पहुँचे तो फिर गाड़ी रन ही नहीं करेगा, तो पावर बनने का कोई मतलब नहीं है। इसका मतलब ये है ट्रांसमिशन सिस्टम का कि इंजन में जो पावर बना है उसको ये ट्रांसमिट करता है रियर व्हील के पास। रियर व्हील में यहाँ से इंजन में पावर जनरेट हुआ, उसके बाद ये रियर व्हील को ट्रांसमिट किया, then हमारा गाड़ी रन करता है। अ, हमारी जो ट्रैक्टर है, ट्रैक्टर रन करती है। तो ये है हमारा Power transmission system. Power transmission system का मीन्स यही है कि transmit the power, power generated in the engine. Engine में जो पावर जनरेट हुआ है तो ट्रांसमिट, उसको ट्रांसमिट करना है ड्राइविंग व्हील के पास, हाइड्रोलिक सिस्टम के पास, पावर टेक ऑफ के पास। मीन्स ट्रैक्टर जो भी वर्क करने में सक्षम है उस सक्षम योग्य बनाने के लिए जो हमारा इंजन से पावर है उसको जो ट्रांसमिट करते हैं वो हमारा ट्रांसमिशन सिस्टम है, ठीक है। तो बहुत लोग कहेंगे कि भाई Power transmission system में जो हमारा पावर है वो सिर्फ रियर व्हील तक ही क्यों आ रहा है, पीछे की चक्कर के पास ही क्यों आ रहा है, आगे क्यों नहीं? तो ये तो हमारा कुछ है ही नहीं। पूरा जो हमारा तमाशा है, पूरा जो तामझाम है हमारा, ये इसी चक्का से है, हमारा रियर व्हील से। ये तो हमारा बस स्टीयरिंग कंट्रोलर है, ये तो हमारा बस डायरेक्शन चेंज करेगा कि इधर जाना है, इधर जाना है, इधर जाना है, किधर जाना है, अब फ्रंट वाला व्हील, ठीक है। तो जो भी हमको पढ़ना है सब इसके अंदर ही पढ़ना है, तो इसको हम माइंड सेटअप ऐसा करेंगे। आगे देखेंगे कि ये था हमारा Power transmission system. आगे देखते हैं क्या है Power transmission system, कैसे होता है, किन किन कंपोनेंट के वजह से होता है, ठीक है। तो दूसरा है Power transmission system का कुछ फंक्शंस है, कुछ इंपॉर्टेंट फंक्शन है, कैसे वर्क करता है Power transmission system, इसको देखते हैं। तो ये क्या है कि to transmit, to transmit power from engine to the rear wheel of the tractor. ये ट्रांसमिट करता है पावर को, ये ट्रांसमिट करता है पावर को इंजन से रियर व्हील के पास, जो कि Power transmission system कहलाता है, जो कि, जो कि हमारा Power transmission system कहलाता है, ठीक है। दूसरा है to make reduced the speed available to the rear wheel of the tractor. कई बार क्या होता है कि हमें जिस स्पीड की ज़रूरत होती है उस स्पीड को मेंटेन करता है हमारा Power transmission system. जैसे कि मान लो कोई अगर ये फील्ड है, इस फील्ड का हम प्लोइंग कर रहे हैं ट्रैक्टर से, कोई हल जोत रहा है इसमें, तो वो चार नंबर Gear डाल के तो चलाएगा नहीं, वो चार नंबर Gear तो डाल नहीं सकता उसमें, तो उसमें वो क्या करेगा, सॉरी चार नंबर Gear तो डाल नहीं पाएगा उसमें, तो वो तो दो नंबर से चलाएगा ना। तो मीन्स हमें वहाँ पे स्पीड कम करने की ज़रूरत है, तो ये चीज़ करता है Power transmission system, इसको कंट्रोल करता है। Operating speed of agriculture tractor is three K M P H. Means operating speed जो होता है, हम अभी हमने एग्जांपल दिया प्लोइंग का, अभी हमने एग्जांपल लिया है प्लोइंग का, तो जो प्लोइंग करते हैं उसको तो स्लो करना है, तो जो हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर का स्पीड होता है ट्रैक्टर का, ऑपरेटिंग स्पीड होता है, वो थ्री से सिक्स किलोमीटर प्रति आवर का होता है, इससे ज़्यादा नहीं होगा। अगर इसी ट्रैक्टर को हम प्लेन रोड पे चलाते हैं तो चार नंबर Gear के अंदर भी चला सकते हैं, लेकिन जब हम खेत जोतने जा रहे हैं तो वहाँ तो दो नंबर ही चलाना पड़ेगा। तो ये चीज़ है। To alert the ratio of wheel speed and the engine speed, ये इंजन और व्हील के स्पीड को अलर्ट करता है कि हमें कब ज़्यादा स्पीड चाहिए, कम कब हमें कम स्पीड करना है। इन चीज़ों को Power transmission system control करता है, नोटिस करता है। तो ये है हमारा function of power transmission system, ठीक है।
ये था function of power transmission system. Next है component of power transmission system. क्या क्या कौन कौन सी कंपोनेंट है Power transmission system का, इसको देखते हैं। ये आपको कुछ एक डायग्राम सा दिख रहा होगा अच्छा सा, जो कि पावर ट्रैक्टर जो है हमारा ट्रैक्टर, उस ट्रैक्टर के टोटल कंपोनेंट को शो कर रहा है। कौन सी चीज़ क्या, किसको क्या बोलते हैं। ये फ्यूल टैंक है, ये स्टेयरिंग है, ये थ्रेसर का कंट्रोलर है, ये हाई स्पीड शिफ्ट लीवर है, ये क्या मतलब क्रैंक क्रैंक केस है, Gear केस है, कौन चीज़ कहाँ पे है ये सबको पता है, नहीं पता है तो यहाँ से आप देख सकते हैं। हम बार बार बोलते हैं कि जो लिखा हुआ है उसको आप ना देखें, बातों को समझे, बातों को समझने से ज़्यादा बेनिफिट है। तो क्या कंपोनेंट है Power transmission system होने के लिए, Power transmission system को कंप्लीट करने के लिए? तो पहला है हमारा Clutch. इसमें एक्चुअली चार जो है मेन है हमारा, ये चार हमारा मेन कंपोनेंट है, ये दो बाद में आता है, ये चार हमारा मेन कंपोनेंट है। फर्स्ट है Clutch, ट्रांसमिशन Gear, ट्रांस Differential और Final drive. तो इन चारों को डिटेल पढ़ते हैं एक एक करके हम लोग आगे देखते हैं इन चारों को, ठीक है। उसके बाद आता है फर्स्ट है हमारा Clutch. Clutch आता है एक, आपको बहुत अच्छा जीआईएफ चल रहा है, बहुत अच्छा वीडियो चल रहा है, इसमें आप देख सकते हैं कि Clutch कैसे वर्क करता है। तो Clutch क्या है? Clutch एक डिवाइस है जो कनेक्ट एंड डिसकनेक्ट, जो यूज किया जाता है connect and disconnect the tractor engine from transmission gear and wheel. Clutch actually क्या है, हर आदमी गाड़ी चलाता है, हर लोग चलाते हैं। हम बार बार बोल रहे हैं इसको आप जो लिखा है उसको ना सम देखें, जो इसको समझना है। तो Clutch क्या काम करता है, जब हम Clutch को देखिए, जब हम Clutch को पुश करते हैं तो हमारा Gear बॉक्स और रियर व्हील का कनेक्टिविटी टूट जाता है। बट जैसे ही हमने Clutch, Clutch को छोड़ते हैं, Clutch को छोड़ते हैं तो इसका कनेक्टिविटी कनेक्ट हो जाता है और हमारा गाड़ी आगे बढ़ने शुरू हो जाती है। तो वही कारण है ना कि हम जब तक Clutch पकड़ के रखेंगे तब तक गाड़ी आगे नहीं जाता, क्योंकि इसका कनेक्टिविटी तो टूट गया है Gear बॉक्स का और ये आपके व्हील रियर व्हील्स का। लेकिन जैसे ही Clutch छोड़ते हैं तो मेरा गाड़ी आगे बढ़ने के लिए तैयार है। तो ये है Clutch का मेन फंक्शन। देख लिया हमने clutch. Clutch is a device use to connect and disconnect tractor engine from the transmission gear. Okay, next है टाइप्स ऑफ Clutch. कौन कौन सी टाइप्स का Clutch होता है? तो एक है हमारा friction clutch, dog clutch and fluid clutch. तो ये तीन Clutch है, लेकिन दो ये Clutch, ये वाला जो Clutch है फ्रिक्शन Clutch, ये हमारा फोर व्हीलर में, फोर व्हीलर में यूज किया जाता है, फोर व्हीलर्स में यूज किया जाता है। ये जो फ्लूइड Clutch है ये भी फोर व्हीलर में यूज किया जाता है। लेकिन आप बोलेंगे दोनों तो फोर व्हीलर में यूज किया जाता है भाई, लेकिन मोस्ट इम्पोर्टेंट कौन सा है, कौन सा Clutch सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है, तो हम आपको यहाँ पे बताएंगे कि फ्रिक्शन Clutch जो है सबसे ज़्यादा यूज होने वाला Clutch है। इस Clutch का यूज सबसे ज़्यादा होता है। ये एक बचा। दूसरा number dog clutch. Dog clutch का यूज आपका पावर टिलर में होता है। डॉग Clutch का यूज आपका पावर टिलर में होता है। लेकिन इन दो, इन दोनों Clutch का यूज फोर व्हीलर व्हीकल्स में या कार हो, ट्रैक्टर हो, कोई भी व्हीकल्स हो उसमें यूज होता है। लेकिन सबसे ज़्यादा यूज होने वाला जो फ्रिक्शन Clutch है, इसको ध्यान रखें, ये ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं Gear पे। Gear कैसे वर्क करता है, जैसा कि आपको इसमें दिख रहा है Gear कैसे वर्क करता है। जैसे ही हमने एक नंबर डाला स्पीड कम रहेगा, दो नंबर, तीन नंबर, Gear की नंबर बढ़ते जाती है हमारी, स्पीड गाड़ी का बढ़ते जाता है। Means gear is a device, actually gear is a device for transmission power at multiple of speed and torque. Gear एक डिवाइस है जो पावर ट्रांसमिशन को मल्टीप्लाई करके स्पीड देता है और टॉर्क को इंक्रीज करता है, इसलिए हम Gear का यूज करते हैं। ये है हमारा Gear. जब क्या करते हैं हम, जब रफ सरफेस में होते हैं तो Gear को कम करते हैं ताकि गाड़ी का स्पीड कम हो, है ना। तो ये है Gear. Gear क्या है, कैसे वर्क करता है, एक बार और थोड़ा डिटेल देखते हैं। तो एक ट्रैक्टर इंजन, कोई भी ट्रैक्टर इंजन हाई स्पीड पे रन करता है, लेकिन उसका जो रियर व्हील होता है और ट्रैक्टर जो का जो रियर व्हील होता है उसको चाहिए था low speed and high power, sorry low speed and high pressure चाहिए होता है हाई स्पीड रन करने के लिए, ठीक है ना। उसको ज़रूरत होता है अपने इंजन को, अपने इंजन की स्पीड को कम करने के लिए and increase the torque available at the rear wheels of the tractor. Engine speed को कम करने के लिए देन इंक्रीज द टॉर्क, अपने रियर व्हील के टॉर्क को इंक्रीज करने के लिए इन सारी चीज़ों में Gear का मोर इम्पोर्टेंट है। तो ये है हमारा Gear, ठीक है। अगर किन आप लोगों में से किसी को डाउट है, कोई भी डाउट है, आप हमें कमेंट करें, तो हमने कमेंट का पूरा रिप्लाई करना है। आपको पीडीएफ चाहिए, पीडीएफ फॉर्म भी अवेलेबल है, देन हमें आप टेक्स्ट करें। दूसरा है Differential. Differential क्या होता है, तो Differential एक डिवाइस है। यूजुअली Differential होता क्या है, वो जो लिखा है उसको हमने नहीं पढ़ना, उसको हम नहीं पढ़ते हैं, वो तो किताबी भाषा है, वो लिखा हुआ है। Differential होता क्या है, जैसे कि हम मानते हैं ये हमारा बहुत बड़ा फील्ड है, इसको हमने प्लोइंग करनी है, इसका हमें खेत का प्लोइंग करना है, ठीक है।
इस खेत का हमें प्लोइंग करना है। तो ट्रैक्टर क्या होगा, यहाँ से चलना शुरू किया, फिर ऐसे घूम के आया, फिर ऐसे घूमेगा, फिर ऐसे घूमेगा, तभी तो प्लोइंग होगा ना जी। तो इस ट्रैक्टर को जब यहाँ से घूमा, यहाँ तक आया, यहाँ तक आया, लेकिन यहाँ से यहाँ कैसे घूमता है, तो इसको घूमने के लिए इस काम आता है Differential का। इसको घुमाने के लिए इस काम आता है एक्चुअली Differential का। Differential क्या करता है एक्चुअली कि जो अंदर वाला व्हील है हमारा, जो अंदर वाला चक्का है, उसका स्पीड को कम करके जो हमारा बाहर वाला चक्का होता है उसके स्पीड को ये इंक्रीज कर देता है, उसके स्पीड को बढ़ा देता है। देखिए ये Differential यहाँ पे सेट होता है Differential. जैसे ही हमने गाड़ी को घुमानी होती है तो क्या होता है कि अंदर वाले चक्का का स्पीड कम हो जाएगा। तो ये देखिए ये चक्का है, इसका स्पीड कम हो गया और इसका स्पीड बढ़ जाएगा, इसका स्पीड बढ़ जाएगा और गाड़ी आसानी से यू टर्न ऐसे टर्न हो जाएगा। तो ये ये फंक्शन है Differential का। तो Differential क्या करता है, जैसे ट्रैक्टर यहाँ से चलना शुरू किया, खेत जोत रहा है, प्लोइंग करते हुए शुरू किया, जैसे ही टर्न मारेगा तो क्या होगा, अंदर वाला यहाँ का जो अंदर वाला व्हील होगा उसका स्पीड कम हो जाएगा और बाहर वाले व्हील का स्पीड बढ़ जाएगा। तो ये है हमारा Differential का फंक्शन। वही चीज़ यहाँ लिखा भी है, the device, Differential का device usually in the axle housing at that allow two wheels on an axis to rotate at different speed, ठीक है ना। तो ये है हमारा Differential. Differential का मेन रोल यही है कि अंदर वाले चक्का का स्पीड कम करके बाहर वाले चक्का का स्पीड को इंक्रीज करना, ताकि गाड़ी आसानी से टर्न हो सके। तो फिर जब ये ट्रैक्टर यहाँ से टर्न हो गया, फिर यहाँ पे आएगा, अंदर वाले चक्का का स्पीड कम होके बाहर वाले का गेन होगा, then easily tractor घूमेगा, टर्न होगा, ठीक है ना। तो ये था हमारा Differential, Differential का function. Then next final drive. Final drive क्या है? Final drive होता क्या है कि Differential के पास तो पावर आ गया, Differential एक पावर जनरेट कर दिया, एक Differential के पास, Differential क्या किया था कि एक पावर को दे दिया था कि छोटा चक्का के पास स्पीड कम करना है और बड़ा चक्का का पावर स्पीड को गेन करना है, Differential का काम था। लेकिन इन दोनों के बीच एक Final drive भी आता है जो इस चीज़ को कंप्लीट होने में हेल्प करता है। The final drive is a gear reduction unit. एक, एक Gear को रिडक्स करता है, मीन्स स्पीड कम करने का एक यूनिट है in the trans between the differential and the drive wheel. Differential और ड्राइव व्हील के बीच शिफ्टेड है, एक ये Gear रिडक्शन यूनिट है। तो ये है हमारा Final drive, ठीक है।
कुछ एक, ये एक ओवरफ्लो चार्ट है। ओवरफ्लो चार्ट को हम देखते हैं कि कैसे पावर ट्रांसमिशन कंप्लीट होता है। पावर ट्रांसमिशन को कंप्लीट होने में कहाँ कहाँ हाँ, से गुजरना पड़ता है। सबसे पहले तो पावर जनरेट होता है आपका इंजन में, सबको पता है। इंजन से जाता है क्रैंक शाफ्ट में, क्रैंक शाफ्ट से आता है फ्लाई व्हील्स में, फ्लाई व्हील्स ट्रांसमिट करता है Clutch को, फिर Clutch हम छोड़ते हैं, Clutch से ट्रांसमिट होता है Gear बॉक्स को, Gear चेंज करते हैं Differential आता है। जैसे हाई Gear है, लो Gear करेंगे Differential का यूज करना है, चूँकि गाड़ी घुमाना है तो लो Gear करेंगे तो फिर पावर ट्रांसमिट हुआ Differential को, Differential ने करा Final drive को, Final drive जो हमने देखा है अभी, Final drive ने करा एक्सेल को, एक्सेल ने करा व्हील को, देन गाड़ी मोशन में आता है। टोटल Power transmission system का ये पार्ट है Power transmission system का, इसको ओवर फ्लो चार्ट भी बोल सकते हैं। ये एक फ्लो चार्ट है Power transmission system को कंप्लीट होने का। तो गाइज ये था हमारा आज का video. Thank you so much. अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर किसी भी टॉपिक पे आपको डाउट है, कोई भी चीज़ पूछना है तो आप हमें कमेंट करें। पीडीएफ चाहिए पीडीएफ के लिए कमेंट करें, सब कुछ अवेलेबल है। तो thank you so much guys. फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे। एक्चुअली Power transmission system का हमें फर्स्ट वीडियो भी डालनी है, जो कि उसमें आपको ये बताया जाएगा कि power transmission system, sorry power transmission system बोल रहे हैं, Farm power का, Farm power का डेवलपमेंट कहाँ से हुआ है, कैसे हुआ है, एक ट्रैक्टर का हिस्ट्री भी है, उसको भी हम लोग कवर करेंगे, बहुत जल्द करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, thank you so much.